तो चलिए बात करते हैं तोड़े वाट वाट वी आर गोइंग टू स्टड़ी आज हम क्या सिखने वाले तुड़े वी आर गोइंग टू स्टड़ी आवर फर्स्ट टॉपिक ऑफ हिस्ट्री स्टेंडर्ड नाइंथ एंस एर्टी दि फ्रेंच रिवेलुशन पार्ट सेकंड ठीके पार्ट वन में इस टॉपिक का हमने इंट्रोड़शन देखा वी सॉ आवर इंट्रोड़शन आव इस फर्स टॉपिक हाव था वी स्टार्ट अवर जर्नी फ्रॉम दे फ्रॉम दाट फ्लैश्बैक इंसिदेंट ओके देंसिदेंट विच ओकर्ड ओन 14th जूलाई 1774 1789 14 जुलाइद 1789 हमने देखा इंट्रोड़क्शन में and what we are going to study today आज हम क्या सिखने वाले इसके बारे में हम बात करेंगे ठीके today we see this today we are going to start our first unit the French society during the late 18th century ठीके French society की हम बात करेंगे अब start करते first unit French society 18th century में किस तरह से French society का एक mode था एक phase था ठीके आज उसके बारे में बात करेंगे so here we start this topic in 1774 Louis 16 of the bourbon family became the king okay what happened here in 1774 king Louis 16 became king of bourbon dynasty bourbon dynasty है थी जिसका Louis 16 क्या बने राजा बने कब बने at the age of 20 at the age of 20 he became king of okay this France in okay in 1774 he became a king and he married at the age he married to the Australian princess Mary Antony और उन्होंने अपना विवा उनका विवा Mary Antony जो एक princess थी एक राजकुमारी थी कहां की राजकुमारी थी वो एक राजकुमारी थी Austrian princess Austrian princess थी यह मैंने क्यों यहां पर जानबुच के लिखा है क्योंकि आगे कई सारी topics जो हमारे related है Louis 16 जो king था और उनकी वाइब से related topics है सो विद दिसकुमारी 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 थी आवर स्थी आवर स्थी आवर इस topics so that's why the Mary Antony हम को याद रखना है and founded when Louis 16 विकेम अब देखे एक बहुत सुंदर सी यहां पर गटना हुए जो राजकोष था जो राज खजाना था खजीना था वो क्या था पूरा खाली हो चुका था कब खाली हो चुका था जब लुई 16 राजा बन चुके थे जब वो राजा बन चुके थे because in this time the France going with the critical economic crisis ठीक है एक economic आर्थिक सत्ता बहुत मुश्किल में थी उस वक्त फ्रांस के अब क्यूं जब लुई 16 राजा बने why he got empty treasury in his hand अब इसके पीछे की reason क्या के थे what was what were the reasons the reason is long year wars जो एक लंबे समय से यूद्ध चल रहे थे फ्रांस में एक लंबे समय से जो यूद्ध चल रहे थे उसकी वज़े थी empty treasury होने की जो राजकोष खाली हो चुका था then second cost of maintaining of palace of Versailles अब cost जो पैलेस वर्साइल का जो पैलेस था जहां पी ये राजा महराजा लोग इनकी family इनके relative सब family members रहा करते थे इस पैलेस पे फिजूल खर्ची की जाती थी बहुत बहुत जादा फिजूल खर्ची मैंने यह पी लिखा है फिजूल शान शौकत बनाए रखने के लिए उस पैलेस की dignity बनाए रखने के लिए लिए फिजूल खर्ची जिसका कोई यूज नहीं था ये उनमें से एक रीजन था कि एमटी ट्रेजरी क्यों हो रही थी एक इंपोर्टन यहां पे फ्रांस हैल अमेरीका तो इंडिपेंडेंट फ्रॉम दिब्रिटिश कॉलोनियल फ्रांस ने क्या किया अमेरीका को को financially help की क्यों help की financially कई सारी चीज़ों से help की to get independence from British colonial ठीक है अमरीका को help की कि वो अपना अपनी आजादी ले अपने अपने आपको आजाद करा किससे ब्रिटिशर से तो ये भी एक रिजन था help to America to get independence from the British colonial then government forced to increase taxes अब इन सारी चीज़ों को अब जो ये सारी चीज़ों की वज़े से जो government में या जो किंका जो राजकोष था खजाना था treasury थी वो empty हो चुकी थी अब इन सारी चीज़ों को भरना था क्यों भरना था to run the administration to maintain the courts to maintain the armies to maintain the universities चाहे वो armies हो चाहे courts हो या government offices हो कार्याले हो या university विश्व विद्याल हो इन सारी चीज़ों को maintain करना था चलाना था अब इसके लिए पैसा तो चाहिए then what the government did what they did they increased the government forced to increase the taxes taxes बनाए to meet its regular expenses अपने खर्चों को चलाने के लिए कौन-कौन से खर्चे थे आर्मी, court, government offices and universities थे इनको चलाने के लिए government ने क्या कि इनोंने increase किया किसमें they increase the taxes यहां तक बात समझ में है simple सी वे हमने क्या देखा कि लुई 16 जब राजा मने in 1764 at the age of 1774 sorry at the age of 20 he became king of bourbon dynasty then he married with Mary Antoinette then founded he founded the empty treasury खजीना खाली था ट्रेजरी खाली थी राजकोष खाली था तब फिर क्या होने लगे changes कौन कौन से changes क्यों यह खजीना खाली था ट्रेजरी एंटी थी क्योंकि इसके अपने अपने रीजन थे एक तो वर्साइल पैलेस पे जो फिजुल खर्ची की जाती थी जहां पर कोई जर्वत भी नहीं थी शान्शोकत बताने के लिए बहुत सारा धन बहुत सारा पैसा मह पे फिजुल खर्च हुआ किया जाता था था तो यहां तक बात समझ महीं ठीके आगे बढ़ते हैं एक टिन संचुरी फ्रेंच सौसाइटी डिवाइडे इंटो तुरी स्टेट है अब यह जानेका कि अठारी भी शताब्दी में क्या था कि फ्रेंच सोसाइटी जो थी वो तीन भागों में डिवाइड थी अब इसमें क्या था जो फ्रेंच सोसाइटी उस बग दिवाइड थी तीन भागों में उसमें सिर्फ जो थर्ड इस्टेट के कॉमन पीपल जो पीजन्स और वर्कर्स आते थे जो कॉमन लोग पूर पीपल आते थे उनको ही टैक्स पे करना पड़ता था अब यह क्या है थोड़ा समय यहां पर हमारे टेक्स बूग में फर्स डाइग्राम आपको दिया हुआ है पेज नंबर बन पर ही तो आप धेशकते और मैंने यहां पर बनाया है So just we try to understand this First East state में कौन people आते थे कौन लोग आते थे Second East state में कौन आते थे मतलब मैंने कहा न In 18th century the French society वे divided into 3 East state अब वो 3 East state क्या थे और उनकी परिभाशा What were the conceptual meaning और उनमें कौन लोग आते थे ये थोड़ा साम देखते हैं First East state clergy अब ये clergy कौन थे ये आते थे ये clergy में आते थे Then Second East state में Nobility Nobel people ये Nobel people कौन थे राजा, महाराजा राणी, राजकुमारी, राजकुमार या the family members दोजवार related to the king Family member of king ठीक है ये बात clear है First में कौन आ है The father of churches Church के father पादरी और उसके बाद में जो Second East state में कौन राजा और उसकी family Family members Relatives Simple way में याद रखेगा अब जो Third East state East state था अब ये देखिएगा ये तो समझ में First East state Third East and Second East state अब Third East state में क्या आते थे Third East state में भी तीन तरह की Category होती थी First, Second and Third कौन कौन सी मैंने बनाई आपको समझाने के लिए उसमें भी देखिए First East state में आते थे Big Businessmen Big Businessmen Then Merchants Court Official एक्सेटरा जो कार्यालों में काम करते थे जो Big Merchants थे व्यापरी बड़े व्यापरी थे वो लोग आते थे अब उसमें जो Second भागे इस स्टेट का जो Second पार्ट है In that Second पार्ट पीजन्स और आर्टिसन् किसान और कामगार वर्किया तो कलाकार लोग इसमें आते थे Second पीजन्स और आर्टिसन्स And in Third That category Small पीजन्स Landless लेबर And Servants अब जो Third E.E. स्टेट में जो Third पार्ट आता इस पर गवर किजेगा Try to understand The Third E.E. स्टेट Third part That Small पीजन्स छोटे किसान Landless लेबर जिनके पास जमीन नहीं होती थी वो ऐसे वर्ग And Servant जो कामगार थे जो एक गुलाम ही की जिंदगी जीते थे So, these all are included In Third E.E. State Okay So, what we discuss Only the people of Third E.E. State Paid the taxes Means Which people These peoples are only paid the taxes Why? Because These people consider as a privilege They got some privilege By birth Privilege मतलब Shesh Adhikar Janma पर कुछ Adhikar इनको थे Aisa यहां तक था ठीके So, I hope so This you understand First E.E. State Second E.E. State And Third E.E. State Okay So, what we studied today We studied today The French Society During the Late 18th Century And What happened When Louis XVI Became King Of Bourbon Dynasty In 1774 हमने देखा किस तरह से Changes आने लगे Society में कौन-कौन से Changes तो नहीं बोल सकते कि Louis XVI जब राजा बने तो कौन-कौन सी Problems हो गई तो Empty Treasury सबसे Bडी प्रोलम थी फिर टेक्से Increase की गे Increase the taxes And to meet Their regular expenses Okay So Today we try to Understand Our concept That beginning of the French Society During late 18th century I hope so Everyone understood Got this point अगर नहीं समझ मैं थोड़ असा Video को Revise करके देखिएगा मैं बहुत ही Smooth way में ये समझानी की कोशिश कर रहा Point-wise निकाल के आपको I hope so That you will get This point Okay चलिए फिर आज हम यहीं रुकते हैं मिलते हैं हमारे अगले Point के साथ Part 3 के साथ और conceptual meaning We try to understand Okay तब तक के लिए अपना अपने परिवार का खयाल रखे सुरक्षी तरह Take care of yourself Your family Okay Thank you Thank you very much Have a nice day Bye-bye